नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती 2023 में जैसा कि आप सभी को मालूम है कि कोर्ट केस लगा हुआ है, जिसमें देखिए कोर्ट पर जो है तारीख पर तारीख दिया जा रहा है। ये लोग जो गवर्नमेंट है मजाक बना करके रखा है कि इस तारीख के होगा, इस तारीख के होगा, कभी अपडेट नहीं देंगे, कभी ये। तो इस प्रकार से देखिए ऐसा मनसा लग रहा है कि इस जो भर्ती है वो चुनाव के बाद करने वाले हैं लोग, ऐसा इस प्रकार से आप इनकी नज़रिया देखा जाए तो ऐसा ही आप मान सकते हैं। मजाक ये लोग बना करके रखे कि भर्ती आज हो, आ, मतलब आ, कोर्ट केस का फैसला आज होगा कल होगा, लेकिन जहाँ तक देखा जाए तो मेरे ख्याल से इस कोर्ट केस का जो है प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। काउंसलिंग की काउंसलिंग की प्रक्रिया जो है प्रारंभ हो सकता है, मेरा मानना है, ठीक है। क्योंकि भले ही जो है ये आ, मामला है, ठीक है, आरक्षण वाला, तो ये आरक्षण वाला मामला जो है आ, क्योंकि उधर देखा जाए तो ज़्यादा परसेंट पर आरक्षण दिया जाता है, ठीक है, ये पुरानी बात है, ठीक है। तो इस पर मेरे ख्याल से प्रभाव नहीं पड़ेगा। जो काउंसलिंग की प्रक्रिया आपको जो है चार पाँच तारीख को देखने को मिल सकता है या उससे पहले भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। जो भी फैसला होगा वो बाद में होता रहेगा, इस प्रकार से आप मान सकते हैं। तो इस प्रकार देखिए, अब अगली सुनवाई को देखा जाए तो अगस्त सत्रह अगस्त 2023 दे दिया गया है। देखिए पंद्रह अगस्त के बाद सुनवाई का डेट दे दिया गया है, ठीक है। सत्रह अगस्त को सुनवाई का डेट दे दिया है। अब देखिए सत्रह अगस्त दिया है, लेकिन इसको जो गवर्नमेंट जो है इसको चाहे सरकार चाह सकता है कि इसको अर्जेंट हियरिंग फिर लगा करके, ताकि वो अपना प्रभाव दिखा सके कि हम लोग ने जो कोर्ट केस हुआ है उसमें लेट लतीफ़ हुआ, हमने अर्जेंट हियरिंग करके जो है इस प्रकार से किया, ऐसा भी ये लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो इस पर आप ज़्यादा अपना माइंड डिस्टर्ब ना करें और अपनी जो है जो आगे की रणनीति है उस पर अपना काम करते रहें, क्योंकि किसी एक चीज़ पर बैठ कर के निराश होना ये सही बात नहीं है। क्योंकि टीचर वही है जो हर मुश्किलों का सामना करते हुए मुश्किलों का सामना करते हुए आगे बढ़े, वही टीचर है, एक अच्छे टीचर की क्वालिटी है। तो आप इन सारी चीज़ों को से निराश न हो और जो है भर्ती प्रक्रिया जो है आगे बढ़ सकती है, ऐसा उम्मीद आप रखें। पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव हो गई, ऑलवेज बी पॉजिटिव। तो दोस्तों, तो इस प्रकार से आप देख लिए कि अगले अर्जेंट अगली सुनवाई जो है और नेक्स्ट हियरिंग डेट सत्रह अगस्त दो हज़ार तेईस को है। तो दोस्तों यही जानकारी आप तक शेयर करना था। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।